Hello students, welcome to our YouTube channel GCN SWM. आज हम सब्जेक्ट सीटी के टॉपिक ऑडियो विजुअल एड्स के बारे में अध्ययन करेंगे। इसके बारे में पिछली वीडियो में हमने इसके introduction, definition, purpose, importance, principles के बारे में अध्ययन किया था। आज हम इसके क्लासिफिकेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। क्लासिफिकेशन मेनली जो ऑडियो विजुअल एड्स है उसको पांच भागों में क्लासिफाइड किया गया है। पहला आता है आपका Auditory Aids. Auditory Aids यानी कि ऐसे डिवाइस जिनको हम केवल सुन सकते हैं, जैसे कि radio, recording and public address system. दूसरा आता है विजुअल एड्स, यानी कि ऐसे डिवाइस जिसको हम केवल देख देख सकते हैं, जिसमें दो कैटेगरीज होती है, projected aid and non projected aid. Projected aid ऐसे प्रोजेक्टेड एड ऐसे डिवाइस जिनको एक स्पेशल इक्विपमेंट की आवश्यकता होती है, इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है, या उनको एक प्रोजेक्शन की आवश्यकता होती है, यानी कि एक स्क्रीन चाहिए होती है, जैसे कि स्लाइड प्रोजेक्टर, ओवरहेड प्रोजेक्टर और एलसीडी प्रोजेक्टर। नेक्स्ट आता है आपका नॉन प्रोजेक्टेड एड्स, यानी कि जिसमें कोई स्पेसिफिक इक्विपमेंट की आवश्यकता नहीं होती है या इनको प्रोजेक्शन करने की आवश्यकता नहीं होती, स्क्रीन की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें आते हैं आपके graphic aids, display board and three dimension aids. Next आता है आपका ऑडियो विजुअल एड्स, यानी कि ऐसे डिवाइसेस जो जिनको हम सुन सकते हैं, साथ में उनको देख भी सकते हैं, जैसे कि television, LCD, VCR, motion pictures, computer. ये सारे डिवाइस ऐसे हैं जिनको हम देखने के साथ साथ सुन भी सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपका एक्टिविटी एड्स, यानी कि एक्टिविटी एड्स यानी कि ये भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, टीचर के लिए हेल्पफुल है, क्योंकि इनके ज़रिए कुछ एक्टिविटी करके हम स्टूडेंट्स को बहुत कुछ सिखा सकते हैं और वो काफ़ी लंबे समय तक उनके दिमाग में रहता है, जैसे कि फील्ड ट्रिप और डेमोस्ट्रेशन, यानी कि इनमें हम बच्चों को इन्वॉल्व करके उनको एक्टिविटी करवा के और उनको बहुत कुछ सिखा सकते हैं। पांचवा पॉइंट आता है प्रिंटेड एड्स। प्रिंटेड एड्स यानी कि किसी कागज़ पर या कोई वस्तु पर हम प्रिंटेड मटेरियल देते हैं स्टूडेंट्स को तो वो उनको सीखने के लिए बहुत ज़्यादा सही हो जाता है और जल्दी से ही उस चीज़ को वो सीख पाते हैं, जैसे कि पम्पलेट्स एंड लीफलेट्स। तो आइए इनके बारे में वन बाय वन हम इसके, इनके बारे में अध्ययन करेंगे, इनका डिस्क्रिप्शन हम जानेंगे। तो पहला आता है आपका Auditory Aids. Auditory Aids जिसके अंदर आते हैं आपका पहला रेडियो। रेडियो आप लोगों ने देखा भी है और इसको सुना भी होगा। प्राचीन समय में पहले गाँवों में इसका बहुत ही उपयोग होता रहा है। ये एक पोर्टेबल डिवाइस होती थी जो एंटरटेनमेंट के साथ साथ पब्लिक एजुकेशन में भी काम आती थी। कई प्रकार के रेडियो प्रोग्राम में कुछ कॉम्पिटिशन्स वगैरह या जनरल नॉलेज की बातें या कई स्कूल्स द्वारा कोई एजुकेशनल की चीज़ें पब्लिश होकर के बताई जाती थी, जिसमें बहुत सारे लोग उन चीज़ों को सुनकर समझ सकते थे। तो ये पोर्टेबल डिवाइस होता था। आज जो है ये पोर्टेबल डिवाइस बहुत ही कम देखने को मिलता है। इसकी जगह आजकल मोबाइलों ने या कार के अंदर या और जगह ले ली है। तो ये पोर्टेबल डिवाइस आज हमको बहुत ही कम देखने को मिलता है। The most common form of public education and entertainment is radio. Public की एजुकेशन और उसके एंटरटेनमेंट के लिए एक कॉमन जो चीज़ होती थी वो थी radio. The radio mission serve as a vital agency of mass education. तो रेडियो को मास एजुकेशन में भी इसका उपयोग किया गया था, जो कि बहुत ही वाइटल रहा था। If used effectively in the education radio program, अगर इसका इफेक्टिवली रूप से एजुकेशन प्रोग्राम में इसका उपयोग किया जाए तो ये बहुत ही अच्छा एक वाइटल एजेंसी साबित होती है मास एजुकेशन में। Transmitted subject matter is correlated to the syllabus of the study to the target group. जो भी सब्जेक्ट मैटर होता है उसको वो ट्रांसमिट करके आपकी स्टडी का जो भी सिलेबस है उसको टारगेट ग्रुप तक वो पहुंचाया जा सकता है इसके माध्यम से। यानी कि बहुत बड़ी पॉपुलेशन में इसको कम समय में एक साथ जो भी आपका सब्जेक्ट मैटर है, जो भी आपका एजुकेशन से रिलेटेड जो भी सिलेबस है उसके बारे में आपने अध्ययन किया या आप बताना चाहते हो और किसी को इन्फॉर्मेशन देना चाहते हो तो इसके माध्यम से आप आसानी से दे सकते हो। इसके करेक्टरिस्टिक्स के बारे में चलते हैं हम। तो पहला करेक्टरिस्टिक आता है इसका इमीडिएसी।
Immediacy, radio can describe things as they happen, यानी कि रेडियो वस्तुओं को उस प्रकार से डिस्क्राइब करता है जैसे वो चीज़ घटित हुई है। यानी कि हम कोई भी अगर इंफॉर्मेशन रेडियो के माध्यम से दें तो वही इंफॉर्मेशन एज इट इज़ लोगों तक पहुंचती है। दूसरा इसके अंदर इमोशनल इम्पैक्ट्स, यानी कि रेडियो के माध्यम से हम अपने इमोशंस भी लोगों तक पहुंचाते हैं ताकि लोग उस चीज़ को इमेजिन करके उसको सही तरीके से समझ सके और उनके अंदर इंटरेस्ट ला सके। तो यही चीज़ है इसके अंदर। तो the combined effect of voice, environmental sound and music, यानी कि वॉइस और म्यूजिक को कंबाइन करके उसका इफेक्ट दे करके स्टूडेंट के अंदर एक इंटरेस्ट हम ला सकते हैं। Can be captured and her imagination start, और उसके, उसके अंदर एक इमेजिनेशंस ला सकते हैं। यानी कि हम जो बोल रहे हैं उस पर इतना वो खो जाता है, इतना इंटरेस्ट आता है उसको। अगर हम एक अच्छी तरीके से अपने लेसन को पब्लिश करेंगे, अपने जो भी आप इंफॉर्मेशन उन लोगों को दोगे, तो वॉइस और म्यूजिक का अगर कॉम्बिनेशन करके हम बताते हैं तो वो चीज़ स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टफुल रहती है। Authenticity, it is possible for expert to visit any classroom at any time, यानी कि ये एक्सपर्ट्स के लिए ये चीज़ पॉसिबल है कि ये वो किसी भी क्लासरूम में इसको ले जाकर अपने लेसन या इसकी जो भी रिकॉर्डिंग है वो उन लोगों को सुना सकता है, इसलिए ये ऑथेंटिक है। वन वे कम्युनिकेशन, क्योंकि इसके ज़रिए no possibilities of students feedback, यानी कि इसके अंदर स्टूडेंट्स के फीडबैक की कोई भी पॉसिबिलिटीज़ नहीं होती, इसलिए इसे वन वे कम्युनिकेशन कहते हैं। नेक्स्ट आते हैं हम इसके यूजेस के बारे में, इसका उपयोग कैसे होता है। इसका ये जो यूज़ है वो आता है इसका to develop increase skills in listening, participation and evaluating what is heard. जो रेडियो प्रोग्राम्स हैं ये पार्टिसिपेशन की जो स्किल्स होती हैं उसको इंक्रीज करती है, उसको डेवलप करती है, और क्या आप कहना चाहते हो, क्या आप सुनना चाहते हो, उस चीज़ को पार्टिसिपेशंस जो होते हैं वो उस चीज़ को इवेलुएट करते हैं। यानी कि ध्यानपूर्वक सुन करके और उस चीज़ को इवेलुएट करना, इस प्रकार की जो स्किल्स होती हैं, लिसनिंग की जो स्किल्स होती हैं वो इंक्रीज होती है। नेक्स्ट आता है to provide interest and varied source of new knowledge and to contribute to the development of appreciation and attitudes.
रेडियो जो है लोगों के अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर एक इंटरेस्ट प्रोवाइड कराता है और varied sources of new knowledge और नई नई नॉलेज उनके अंदर लेके आता है। And to contribute to the development of appreciation and attitudes, और उनके अंदर एप्रिसिएशन और एटीट्यूड्स को डेवलप करता है। To call attention to social problem which frequently involve health. जो भी सोशल प्रॉब्लम्स हैं, समाज में जो भी समस्याएँ रहती हैं, उनमें ये महत्वपूर्ण भागीदारी निभाता है। इसके ज़रिए लोगों को हम अटेंशन दे सकते हैं। इसके अलावा हेल्थ के अंदर फ्रीक्वेंटली क्या इन्वॉल्व हो सकता है उसके बारे में भी हम रेडियो के माध्यम से लोगों तक पहुंचा सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं इसके एडवांटेज के बारे में। एडवांटेज में पहला पॉइंट आता है आपका radio programme are good for mass education, यानी कि रेडियो जो प्रोग्राम है वो मास एजुकेशन के लिए बहुत ही अच्छा है। यानी कि जब ऐसी स्थिति आ जाती है जहाँ हम बच्चों को एक साथ, स्टूडेंट्स को एक साथ या बहुत बड़ी लार्ज पॉपुलेशन को एक साथ एजुकेशन देना चाहते हैं और हम दे नहीं पाते क्लासरूम में, केवल दे नहीं पाते, तब ऐसी स्थिति में रेडियो के माध्यम से हम बहुत सारी पब्लिक को एक साथ एजुकेट कर सकते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन उनके पास तुरंत पहुंचा सकते हैं। इसलिए ये मास एजुकेशन के लिए अच्छा है। Radio programmers are effective for distance education. Radio programs यदि हम रेडियो पर लेके आते हैं, विभिन्न प्रकार के क्विज, विभिन्न प्रकार की लेक्चर्स अगर हम उसके ज़रिए हम लोगों तक पहुंचाते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और डिस्टेंस एजुकेशन के लिए इम्पोर्टेंट सिद्ध होता है। डिस्टेंस एजुकेशन मीन्स ऐसे स्टूडेंट्स जो रेगुलर पढ़ाई ना करते हैं उनको इंटरनेट के माध्यम से या फिर रेडियो, टेलीविज़न इनके माध्यम से दूर रह कर के बिना रेगुलर रह के शिक्षा प्रदान की जाती है, तो वहाँ पर रेडियो जो है बहुत ही सहायक सिद्ध होता है। Radio programmers with dramatic effect can arouse. Radio program अगर हम देते हैं तो उसके अंदर कई प्रकार के ड्रामेटिक इफ़ेक्ट्स हम इंक्लूड करते हैं जो स्टूडेंट्स या पीपल्स के अंदर एक अराउजनेस लाते हैं, एक नई नवीन चेतना उत्पन्न करते हैं। Positive emotions can be reinforce positive attitudes.
Positive emotions can be reinforce positive attitudes, यानी कि रेडियो प्रोग्राम्स यदि हम करते हैं तो पॉजिटिव इमोशंस हम उसके अंदर डालते हैं, जो हमारे पॉजिटिव एटीट्यूड्स को एक बल प्रोवाइड कराते हैं। यानी कि अच्छे इमोशंस आपका एटीट्यूड्स दिखाता है वहाँ पर और आप सही तरीके से उस चीज़ को समझ पाते हो। A good radio lesson can be recorded for use at any appropriate time. एक अच्छा रेडियो लेसन अगर हम तैयार करके उसको रिकॉर्ड करते हैं तो वो आगे के लिए भी हम उसको दोबारा से यूज कर सकते हैं और कभी भी हम उसको किसी भी समय हम उसको यूज कर सकते हैं और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। तो एडवांटेज हमने देख लिए, तो एडवांटेज के साथ साथ कुछ डिसएडवांटेज भी होते हैं इसके, जैसे कि there may be problem for frequency setting. इसके अंदर एक तो ये प्रॉब्लम आती है फ्रीक्वेंसी सेटिंग, कई कई जगहों पर ये फ्रीक्वेंसी नहीं पकड़ता है। हम हम प्रोग्राम दे देते हैं लेकिन कई जगह पर वो फ्रीक्वेंसी नहीं आ पाती है और जिसकी वजह से खर खर की जो ध्वनि होती है वो आ जाती है। कभी स्पष्ट जो अस्पष्ट रूप से उस बात जो रेडियो कहना चाहता है वो हम नहीं सुन पाते हैं। दूसरा आता है the radio programme may or may not be heard by students. Radio programme सभी स्टूडेंट्स उसको नहीं सुन पाते, कई स्टूडेंट्स के पास ये रेडियो होता है, कई स्टूडेंट्स के पास वो नहीं हो पाता है। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम रेडियो प्रोग्राम्स अगर देते हैं तो सभी बच्चे उसको सुनें। तीसरा आता है the program may not seek attention as the person not having any eye to eye contact. इसमें एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज ये भी है कि इसमें हम स्टूडेंट्स को अटेंशन नहीं दे पाते, क्योंकि इसके अंदर टीचर और स्टूडेंट के बीच में आई टू आई कॉन्टैक्ट नहीं हो पाता। इस वजह से हम स्टूडेंट्स को इसमें अटेंशन नहीं दे सकते। स्टूडेंट्स को अटेंटिव करके हमारी बात ध्यान से सुनने के लिए हम उसको नहीं बोल सकते। The person is not able to assess the ability of the students. Person जो है वो स्टूडेंट्स की क्या एबिलिटीज़ है उसको असेस करने में असमर्थ रहता है। यानी कि जो भी लेक्चर देता है रेडियो के माध्यम से वो स्टूडेंट्स की क्या एबिलिटीज़ है, क्या उसका फीडबैक है, उसके आधार पर वो उसको असेस नहीं कर पाता। तो ये चार जो डिसएडवांटेज इसके अंदर रहते हैं। इसके बाद हम पढ़ेंगे इसके रिकॉर्डिंग डिवाइस के बारे में, यानी कि रेडियो के साथ साथ दूसरा जो है आपका रिकॉर्डिंग डिवाइस। रिकॉर्डिंग डिवाइस आप लोगों ने देखा भी है, यूज़ भी किया होगा पहले, जैसे कि टेप रिकॉर्डर। टेप रिकॉर्डर ये जो मैं फिगर बता रहा हूँ, ऐसा होता है टेप रिकॉर्डर। इसमें स्पीकर्स वगैरह होते हैं, कुछ बटन्स होते हैं जिसके माध्यम से हम इसको प्ले कर सकते हैं, रिकॉर्ड कर सकते हैं अपनी आवाज़ को, या कोई भी इंटरेस्टिंग लेसन को हम इसके अंदर रिकॉर्ड करके और रिप्ले करके हम इसको सुना सकते हैं। तो पढ़ते हैं हम रिकॉर्डिंग डिवाइस। तो device which can record and reproduce sound are called recording device. ऐसे डिवाइस जिनको हम रिकॉर्ड कर सकते हैं और उनको दोबारा उनकी साउंड को रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, ऐसे डिवाइस रिकॉर्डिंग डिवाइस कहलाते हैं। Good lesson, language, art piece can be recorded and replayed to introduce and review a lesson. अच्छे अच्छे जो लेसन्स होते हैं, जो अच्छी लैंग्वेजेस होती हैं, जो आर्ट पीसेज होते हैं, उनको हम रिकॉर्ड कर लेते हैं और उसको बाद में कभी रिप्ले करके इंट्रोड्यूस करा सकते हैं या फिर कोई भी लेसन को रिव्यू करा सकते हैं। तो रिकॉर्डिंग डिवाइस में एक महत्वपूर्ण जो चीज़ आती है इसके अंदर टेप रिकॉर्डर। टेप रिकॉर्डर बहुत ही यूज़ करने वाला एक साधन रहा है, काफ़ी लोगों ने इसका यूज़ किया है, एंटरटेनमेंट में इसका यूज़ ज़्यादा किया है, लेसन में इसका यूज़ स्कूल या कॉलेजों में पहले प्राचीन समय में होता रहा है। Tape recorder is a portable electronic device. This device can be used by anybody by operating the following press buttons. Tape recorder एक पोर्टेबल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर हम ले जा सकते हैं और इसको कोई भी एनीबडी इसको यूज कर सकता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ही सिंपल बटन होते हैं जिनके माध्यम से कोई भी व्यक्ति इनको आसानी से यूज कर सकता है, जैसे कि stop, play, forward, rewind, record, pause. तो ये छह बटन जो होते हैं इनके ज़रिए हम इनको टेप रिकॉर्डर को कंट्रोल कर सकते हैं। स्टॉप से हम स्टॉप कर सकते हैं, प्ले से प्ले कर सकते हैं, फॉरवर्ड से हम आगे की ओर कर सकते हैं, रिवाइंड में पीछे की ओर, रिकॉर्ड में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं, पॉज पॉज कर सकते हैं। तो ये सारे बटन जो होते हैं आप लोगों ने यूज़ भी किए होंगे, तो इसमें ज़्यादा परेशानी आपको नहीं होनी चाहिए। तो also there are some functional control, इसके अंदर इसके अलावा फंक्शनल कंट्रोल्स भी होते हैं, जैसे कि वॉल्यूम एंड टोन, जो इसकी लाउडनेस और क्वालिटी होती है साउंड की, उसको कंट्रोल करते हैं। Tape recorder are commonly available aids which are also used for co-curricular activities in schools, college. Tape recorder जो है कॉमनली अवेलेबल एड्स होते हैं, ऐसे डिवाइस होते हैं, आसानी से मिलने वाले डिवाइस होते हैं, जिनको को क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ में भी हम यूज़ कर सकते हैं। यानी कि स्कूल और कॉलेज में पढ़ाई के साथ साथ हम इसको डांसिंग, सॉन्ग, बैकग्राउंड म्यूज़िक इसमें भी इसका उपयोग कर सकते हैं। आइए इसके एडवांटेज के बारे में जानते हैं। Advantage recording a two way communication. Recording जो है टू वे कम्युनिकेशन है, यानी कि इसको हम क्लासरूम में ले जा करके कोई भी इंटरेस्टिंग लेसन हम बताना चाह रहे हैं स्टूडेंट्स को तो पॉज करके हम उनसे स्टूडेंट से फीडबैक वगैरह लेके टू वे कम्युनिकेशन कर सकते हैं। Recording can be made to play at desire and teaching needs. Recording जो है आप जो डिज़ायर और टीचिंग नीड्स है, यानी टीचिंग की जो आवश्यकता है, जो डिज़ायर है, उसके आधार पर हम प्ले कर सकते हैं। जो भी टीचिंग के लिए मटेरियल जो भी आपको चाहिए होता है, जो भी अच्छी बातें होती हैं, अच्छी लैंग्वेजेस होती हैं, अच्छे लेसन होते हैं, वो आप प्ले करके क्लासरूम में आराम से चला सकते हो। Recording offer a wide range of helpful material. Recording हमेशा से ही हेल्पफुल मटेरियल रहा है। इसके अंदर काफ़ी हेल्पफुल मटेरियल को हम वाइड रेंज में इसमें उपयोग कर सकते हैं। A valuable recording can be stored for use. एक अच्छी जो वैल्यूएबल रिकॉर्डिंग है, अच्छे जो लेसन्स हैं, उनको हम स्टोर कर सकते हैं और उसको बाद में दोबारा भी हम उसको उपयोग में ले सकते हैं। The children may study and learn the sound at different animal with a tape recorder. यानी कि स्कूल में जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है जैसे एनिमल्स की आवाज़ सिखाना। तो विभिन्न प्रकार के एनिमल्स होते हैं, उनकी आवाज़ निकालना हर टीचर के बस में नहीं होता है। तो टेप रिकॉर्डर के माध्यम से हम उन जानवरों की आवाज़ को रिकॉर्ड करके बच्चों के सामने प्रस्तुत कर देते हैं, तो बच्चे इजीली उस चीज़ को अच्छी तरीके से सीख पाते हैं। It can be used for improving spoken languages. इसके साथ साथ टेप रिकॉर्डर या रिकॉर्डिंग डिवाइस के माध्यम से जो स्पोकन लैंग्वेजेस होती हैं उसमें भी हम इम्प्रूव ला सकते हैं। यानी कि हमको कोई इंग्लिश या कोई फ्रेंच या कोई अदर भाषा हमको सीखनी होती है तो टेप रिकॉर्डर के माध्यम से हम उसको रिकॉर्ड करके और उसको बार बार रिवाइंड, फॉरवर्ड, पॉज, प्ले करके बार बार हम उस चीज़ को सुन सकते हैं और उसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो इसके डिसएडवांटेज के बारे में हम चलते हैं। डिसएडवांटेज, पहला डिसएडवांटेज आता है इसका, in individual ability may not be evaluate by the teacher.
पहला डिसएडवांटेज ये होता है कि इसके अंदर टीचर स्टूडेंट्स को इवेलुएट नहीं कर पाता है। इंडिविजुअल एबिलिटी, यानी कि एक एक बच्चे को क्या एबिलिटीज़ है वो टीचर इवेलुएट नहीं कर पाता है। Eye to eye contact is not there, यहाँ पर टीचर और स्टूडेंट्स के बीच में आई टू आई कॉन्टैक्ट नहीं हो पाता है। It is difficult for teacher to control the classroom. Classroom में अगर हम टेप रिकॉर्डर लेके जाते हैं या उनको उस अच्छे लेसन्स के बारे में इंट्रोड्यूस कराते हैं तो कभी-कभी क्लासरूम डिस्टर्ब हो जाती है और उनको कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है टीचर के लिए। It will seek less attention of the students. Students में अटेंशन जो होता है वो कम हो जाता है क्योंकि सारा अटेंशन टेप रिकॉर्डर की ओर चला जाता है। यदि आप टेप रिकॉर्डर के साथ साथ आप अपनी बात या अपनी चीज़ें भी समझाना चाहते हो स्टूडेंट्स को तो वो आप वहाँ पर नहीं समझा पाते हो। तो इस तरह से ये टेप रिकॉर्डर होता है। नेक्स्ट आपका जो चीज़ होती है वो आती है आपकी public address system. Public address system आप लोगों को पता होगा, नहीं पता तो आप इसके चित्र देख करके आप इसको पहचान जाओगे। जी हाँ, यानी कि स्पीकर्स, माइक और जो सीडी प्लेयर या जो इनपुट डिवाइस है, एम्पलीफायर सिस्टम है, इन सभी को मिल मिला करके हम पीए सिस्टम कहते हैं, यानी कि पब्लिक एड्रेस सिस्टम। तो पब्लिक एड्रेस सिस्टम क्या होता है इसके बारे में हम जानेंगे। पब्लिक एड्रेस सिस्टम और PA system is an electronic amplification system with mixer amplifier and loud speak and loud speaker use to give sound and distributing the sound to the general people. Public address system को पीए सिस्टम कहते हैं। ये एक इलेक्ट्रॉनिक एम्पलीफिकेशन सिस्टम होता है जिसमें मिक्सचर एम्पलीफायर और लाउड स्पीकर यूज किया जाता है ताकि हम साउंड दे सके और उस साउंड को डिस्ट्रीब्यूट कर सके लोगों तक। Simple PA system are often used in a small venue such as school auditorium and churches. Simple PA system को हम स्मॉल वेन्यूज जैसे कि स्कूल ऑडिटोरियम वगैरह या चर्च वगैरह में हम इसको यूज कर सकते हैं। स्कूल ऑडिटोरियम मतलब स्कूल में यदि कोई फंक्शन या कल्चर प्रोग्राम, कोई एक्टिविटीज़ वगैरह होती है तो वहाँ पर हम इसका उपयोग कर सकते हैं। वहाँ पर हम इसकी मदद से अपने साउंड को डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। जितने भी पीपल्स वहाँ पे बैठे हुए हैं, स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, सभी तक अपनी आवाज़ इनके ज़रिए पहुँच सकती है। चर्चेज वगैरह में भी जो पादरी होता है वो भी लोगों तक अपने प्रेयर वगैरह पहुँचाता है, तो इसके माध्यम से बहुत सारे लोगों तक वो आसानी से पहुँचा सकता है। तो मंदिर, मस्जिद सभी में इसका उपयोग होता रहा है।
PA system with a large number of speakers are widely used in institutional and commercial building to read announcement. PA system large number of speakers का यदि हम इसके अंदर उपयोग करते हैं तो हम वाइडली यूज इसका कर सकते हैं। इंस्टीट्यूशंस में भी और जो कॉमर्शियल बिल्डिंग्स होती है उसमें भी हम अनाउंसमेंट वगैरह करने के लिए इसका उपयोग कर सकते हैं। Which are often used in school, साथ में स्कूल में भी हम इसका यूज कर सकते हैं। Also have microphone in each room, यदि हम प्रत्येक क्लासरूम के अंदर माइक्रोफोन यूज करें तो हम so that the occupant can reply to the central office. तो इसमें प्रत्येक जो ऑक्यूपेंट है, प्रत्येक जो स्टूडेंट्स है अपनी क्लास से ही जो सेंट्रल ऑफिस में जो व्यक्ति बैठा हुआ है या जो प्रिंसिपल है या फिर जो भी अथॉरिटीज़ है उसको अपना जवाब दे सकता है उसके उनके पूछने पर। तो माइक्रोफोन की मदद से वो हम कर सकते हैं। इसके अलावा PA system typically consist of input sources. PA system के अंदर इनपुट सोर्सेज कंसिस्ट होते हैं। Input sources refer to microphones and CD player, जो कि सीडी प्लेयर्स और माइक्रोफोन्स होते हैं। यानी कि माइक्रोफोन और सीडी प्लेयर के माध्यम से ही हम कोई भी बात या कोई भी चीज़ लोगों तक पब्लिश कर पाते हैं। यदि माइक हमारे पास होगा, माइक्रोफोन होगा हमारे पास, तो हम जो चीज़ बोलेंगे वो जनरल पीपल्स तक जाएगी। सीडी प्लेयर में यदि हमने कोई कल्चर प्रोग्राम या सॉन्ग्स वगैरह कुछ ऐसी चीज़ें हमने प्रोड्यूस की तो वो एक लार्ज पीपल तक वो आसानी से जा पाएगी। PA system use to provide live sound reproduction. इसके अलावा पीए सिस्टम का उपयोग हम लाइव साउंड रिप्रोडक्शन में भी यूज करते हैं। यानी कि कई तरह के जो लाइव भाषण होते हैं, लाइव चीज़ें जो होती हैं, उसमें बहुत सारी पब्लिक होती है, उस पब्लिक को एक साथ अपने साउंड पहुंचाना और वो भी लाइव, तो ये पब्लिक एड्रेस सिस्टम के माध्यम से संभव हो पाता है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने केवल ऑडियो डिवाइस के बारे में अध्ययन किया। नेक्स्ट क्लास में हम इसके विजुअल एड्स के बारे में अध्ययन करेंगे। विजुअल एड्स जिसमें प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड एड्स होते हैं, इनके बारे में हम बाद में नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।